हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने transdermal drug delivery system के बारे में। तो हम देख रहे थे अपनी NDDS B pharmacy seven semester. अब इस वीडियो के लिए थोड़े से नोट्स लो कि आपको ये वीडियो देखनी कैसे है। अब देखो, जो भी मैं आपको जैसे अब तक समझाता आया हूँ तो मैं आपको थोड़ा सा रफ में लिख लिख के समझाता था, वो सब इतना पॉसिबल अभी नहीं हो पाएगा क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि ये मैं लेफ्ट हैंड यूज़ कर रहा हूँ और राइट हैंड का हमारा हो चुका है फ्रैक्चर, और इस चक्कर में जो भी हमारा रिटर्न वाला काम था, लिखने वाला काम था, वो सब हो चुका है बहुत ही कम। और इसी चक्कर में आपको जो ओरली मैं बोलता हूँ, एग्जाम्पल देके समझाऊंगा या जो भी मैं बातें बोलूँ, उन पर आपको थोड़ा सा ज़्यादा फोकस मारना है। वैसे मैं आपको लिख के ईजी कर देता था, वो सब इतना नहीं हो पाएगा, आपको पता है लेफ्ट हैंड है। इसी चक्कर में थोड़ा सा मैं मैनेज कर रहा हूँ, थोड़ा सा आप लोग मैनेज कीजिएगा और बस थोड़ा सा सुन सुन के समझिएगा। बाकी आज हम अपने यूनिट थर्ड का चैप्टर वन स्टार्ट करेंगे और यूनिट सेकंड अभी रह गई है, उसको हम Cover करते हैं। तो इसको हम स्टार्ट करेंगे transdermal drug delivery system को। तो इसमें अगर syllabus देखें आपको यहाँ दिख जाएगा, जिसमें हम इस वाली वीडियो को दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। आज हम समझेंगे इसमें introduction जो हर यूनिट का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। Then हम इसमें permeation थ्रू skin के बारे में टॉपिक समझेंगे, जिसमें हमारा skin के ऊपर कई बार क्वेश्चन आ जाता है। Then इसमें हम अपने factor affecting permeation को समझेंगे और उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट वीडियो रहेगी इसी वाले पार्ट की, उसमें हम अपने फॉर्मुलेशन अप्रोचेस, permeation enhancer और बेसिक कंपोनेंट के बारे में बात करेंगे। चलिए, तो सबसे पहले हम इस transdermal drug delivery system के बारे में समझते हैं, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell pharma में। तो अब अगर मैं सबसे पहले इस वर्ड को देखूं, देखो अगर हम पूरा अपने टॉपिक का नाम देखें तो क्या है, transdermal drug delivery system. अब जो ड्रग डिलीवरी सिस्टम हमारा tdds है, इसके बारे में तो आप लोग जानते हो कि एक्चुअल में ये क्या करा है कि हमारा कोई भी जो ड्रग है उसको हमारी बॉडी के अंदर पहुंचाने का काम क्या होता है, हमारा ड्रग डिलीवरी सिस्टम कहलाता है। अब यहाँ पे वर्ड हमारा जुड़ गया ट्रांसडर्मल। तो अब अगर हम इसके बारे में बात करें तो इस वर्ड को हम दो पार्ट्स में यहाँ पे तोड़ सकते हैं। पहला हमारे इसमें आता है ट्रांस और सेकंड हमारे इसमें आता है डर्मल। तो अब डर्मल का वर्ड हम देखते हैं यहाँ पे क्या है, skin हमारी, और ट्रांस का मतलब होता है किसी चीज़ को हमने ट्रांस यानी कि इस तरह से चीर दिया, एक तरह से हमने क्या किया उसको क्रॉस कर दिया। तो अब अगर हम इस वर्ड को जोड़ के निकालें तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि हम skin को क्रॉस कर रहे हैं, और ट्रांसडर्मल का मतलब है कि हम skin को क्रॉस कर रहे हैं, और tdds का मतलब क्या है, हमारे ड्रग को क्या करें, पहुंचा रहे हैं। तो अब अगर हम इनको कंबाइन करके देखें तो हम बोल सकते हैं कि transdermal drug delivery system या हमारा tdds एक ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, अपने ड्रग पार्टिकल को अपने बॉडी के अंदर पहुंचा रहे हैं। कैसे, अपनी skin को क्रॉस करके। यानी कि अगर मैं सिंपल आपको बताऊं तो ये हमारे टॉपिकली डोजेस फॉर्म है जिसके अंदर बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, अपने ड्रग पार्टिकल को skin के ऊपर अप्लाई करते हैं और वो skin से क्या होता है, हमारी skin को चीरते हुए वो ड्रग हमारे अंदर जो हमारा ब्लड वेसल्स है, सिस्टमेटिक सर्कुलेशन है, वहां जाके पहुंच जाता है। तो यही एक्चुअल में हमारा होता है transdermal drug system जो हमारे सिंपल से होते हैं। अब ये ऐसे नहीं होता कि आपने ड्रग उठाया यहाँ पे लगा दिया, ये एक्चुअल में हमारे थोड़े से यूनिक यानी कि सबसे अलग तरीके के होते हैं। ऐसा क्यों है, क्योंकि ये हमारे होते हैं पैचेस की फॉर्म में। अब पैचेस को आप कैसे समझ सकते हो, तो बैंडेज तो आप सभी लोगों ने देखी होगी, यहाँ पे हमारे पास एक बैंडेज है। तो इससे हम थोड़ा समझते हैं कि हमारे transdermal drug system actual में होते क्या हैं और काम कैसे करते हैं। तो अब अगर आप यहाँ देखोगे, एक हमारी ये बैंडेज है। अब ये इसी तरह के हमारे थोड़े से पैचेस होते हैं, पैचेस मतलब इसी तरह के आपको मिलेंगे, और इसके अंदर जो आपको ये दिख रहा होगा थोड़ा सा येलो येलो वाला, तो आप समझ सकते हो कि इसमें हमारा एक्चुअल में क्या होता है, जो ड्रग होता है वो हमारा यहाँ पर क्या होता है, फिल होता है। अब क्या होता है कि जैसे हमारा ये है, इसको अगर मैं ओपन करूँ तो ये मान लो कि ऐसे हमारा एक होता है पूरा का पूरा सिस्टम जिसके अंदर ये हमारा जो मैट्रिक्स आप लोगों ने पढ़ी होंगी ना, जो हमारा पिछली वीडियो में आपने पढ़ा था पॉलीमर वगैरह में जो मैट्रिक्स फिल होते हैं, उसी तरह के हमारे मैट्रिक्स होते हैं वो इसके अंदर अवेलेबल होते हैं। अब उन मैट्रिक्स के अंदर हमारा जो है वो ड्रग फिल होता है, रिजर्वायर सिस्टम में या मैट्रिक्स सिस्टम में, ये आप लोगों ने दोनों जाना है। तो इसके अंदर हमारा एक्चुअल में पॉलीमर के साथ रिजर्वायर या मैट्रिक, सॉरी रिजर्वायर या मैट्रिक दोनों सिस्टम के अंदर किसी भी एक से हमारा ड्रग जो है वो इसके अंदर फिल होता है। अब ये करता कैसे है, तो इस वाले को हम क्या करते हैं, अपनी जिस भी जगह पे, यानी कि इसका ये टॉपिकली होता है, तो जिस भी जगह पे हमें कोई प्रॉब्लम मान लो यहाँ पर है, तो इस तरफ हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से अप्लाई कर देंगे और उसके बाद ये हमारा पूरा जो है पैच क्या होगा, पूरा यहाँ पे चिपक जाएगा। अब देख लो एक हाथ से ऐसे ही काम करने पड़ रहे हैं, चल ही नहीं रहा। तो ये हमारा होगा इस तरह से चिपक गया, लेट करो हमारा यहाँ पे क्या होगा, ये लग गया। अब क्या होगा कि धीरे धीरे जो हमारा ये येलो वाला पार्ट था जिसमें हमारा ड्रग प्रेजेंट था, वो ड्रग धीरे धीरे क्या करेगा, हमारे स्किन को क्या करेगा, पेनिट्रेट करेगा। और उसके बाद वो ड्रग क्या होगा, स्किन को चीरते हुए हमारे इस जो स्किन है इसके अंदर हमारी एक लेयर होती है जहाँ पे हमारे ब्लड कैपिलरी या हमारी ब्लड वेसल प्रेजेंट होती हैं, उसमें वो ड्रग हमारा जाएगा, ब्लड के अंदर जाएगा और हमें सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में पहुंच जाएगा। उसके बाद जो भी हमारी लोकल साइड यहाँ पर भी हमको प्रॉब्लम है, वहाँ जाके वो ड्रग अपना इफेक्ट शो करेगा। तो यही एक्चुअल में हमारा क्या होता है, ट्रांसडर्मल का पूरा का पूरा सिस्टम होता है कि इसमें एक्चुअल में हो क्या रहा है कि हमारे एक पैचेस होते हैं इस तरह के, जो आप एक तरह से मतलब समझ सकते हो इसका बैंडेज का यूज़ करके। तो इस तरह के हमारे पैचेस होते हैं और इसको हम मेडिकेटेड अधेसिव पैच बोलते हैं। अधेसिव मतलब ये चिपक जाता है, मेडिकेटेड मतलब दवाई वाला है और ये पैच होता है। अब ये हम जैसे क्या करते हैं, अप्लाइड ऑन the skin के ऊपर हम अप्लाई करते हैं, इसके अंदर हमारी एक स्पेसिफिक डोज होती है, वो डोज क्या होगी, हमारी स्किन को पेनिट्रेट करेगी, अंदर जाएगी और हमारी जो सिस्टमेटिक सर्कुलेशन है वहाँ जाके अपना इफेक्ट जो है शो करेगी। तो इस तरह हमारे ये tdds का पूरा सिस्टम काम करता है। होप आपको ये पूरा एग्जाम्पल समझ आ गया होगा बैंडेज को लेके। अब यहीं आप थोड़ा सा अगर डायग्राम से समझो तो लेट करो ये हमारी स्किन है, अब स्किन की बहुत सारी लेयर होती है, तो इसमें अंदर हमारी ये ब्लड वेसल्स है, तो ड्रग हमारा यहाँ पे इस तरह से चिपक जाएगा और चिपकने के बाद ड्रग हमारा धीरे धीरे यहाँ पे अंदर पेनिट्रेट कर करके हमारे ब्लड वेसल्स में पहुंच जाता है और हमें जो, और उसके बाद यहाँ पे जो भी इसकी टारगेट साइट है वहाँ जाके अपना इफेक्ट शो करता है। तो यही था हमारा tdds डेफिनेशन। आप यहाँ पढ़ सकते हो कि these are the topically dosage form which deliver the drug through skin. अब इसके बारे में कुछ बातें जानो तो ये हमारा क्या है, सेल्फ कंटेंट है, यानी कि हम इसको देखो मैंने बैंडेज खुद लगा ली ना, इसी तरह से हमारे जो पैचेस होते हैं उनको भी आप खुद अप्लाई कर सकते हो जहाँ भी कोई प्रॉब्लम होती है। बाकी ये डिस्क्रीट डोजेस फॉर्म है, ये आपको वर्ड बहुत अगर लिखा मिलेगा इसलिए मैंने जोड़ा है। इसका मतलब होता है यूनिक, या फिर बोल सकते हैं हम अलग तरह की एक हमारी डोजेस फॉर्म होती है जो पैचेस की फॉर्म में होती है। अब इसकी एक खासियत और क्या होती है कि ये हमारे ड्रग कंसंट्रेशन को मेंटेन करके रखती है। मेंटेन क्यों कर पाती है, क्योंकि वही मैंने बताया इसके अंदर हमारी या तो रिजर्वायर वाला सिस्टम होगा या हमारा मैट्रिक्स सिस्टम होगा पॉलीमर के साथ। तो भाई ये हमारे क्या होते हैं, मतलब प्रोलॉन्ग टाइम तक, यानी कि काफी लंबे समय तक धीरे धीरे हमारे बॉडी में ड्रग को रिलीज करते रहते हैं और इस वजह से हमें बार बार पैचेस लगाना ये समय कोई दिक्कत नहीं होती। तो यही रीजन है कि ये हमारी थेरापेटिक विंडो को मेजर करके रखती है। ये आपको बताया मिनिमम इफेक्टिव डोज और ऊपर हमारी होती है मैक्सिमम सॉरी मैक्सिमम टॉलरेटेड, यानी कि जिससे हमें कोई भी नुकसान ना हो, वो वाले हमारे इफेक्टिव डोज यहाँ पर। तो इस तरह हमारा पूरा एक सेफ्टी जो मार्जिन होता है उसका हम यहाँ पर यूज़ करते हैं, थेरेपेटिक इंडेक्स का यूज़ करते हैं। तो उसके अंदर ही ये हमारे क्या करते हैं, ड्रग को यहाँ पर रिलीज करते रहते हैं। क्यों करते हैं, क्योंकि भाई इसमें या तो मैट्रिक्स सिस्टम है या हमारा रिजर्वायर सिस्टम है। तो ये हमारा सिस्टम का यहाँ पे सिंपल था tdds के बारे में। आई होप आपको ये बेसिक समझ आ गया होगा कि एक्चुअल में होते क्या है हमारे ये। अब अगर हम इसके एडवांटेज की बात करें तो ये हमारा पेशेंट कंप्लायंसेस इंक्रीज करता है। भाई सिंपल सी बात है, पेशेंट का मतलब क्या, पेशेंट को दिक्कत ना हो। भाई कितनी देर लगी, मैंने थोड़ी देर में ये लगा ली। बाकी ये हमारे फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म को अवॉइड करता है।
रीजन क्या है कि ये हमारा क्या होता है भाई, सिंपल है कि टॉपिकली अप्लाई हो रहा है तो लोकल साइट पे हमारा एक्शन देगा, तो भाई जब हमारे लीवर के बाद जाएगा नहीं तो फर्स्ट पास होगा ही नहीं। बाकी एक डाउट शायद किसी लोगों को हो गया हो कि सर क्या ये बैंडेज, जैसे अभी मैंने बोला कि नहीं आएगी, तो कुछ लोग सोच रहे होंगे क्या पता सर ये आए। चलो आप लोगों से पूछा कमेंट्स में लिख के बताओ कि क्या बैंडेज, बैंडेज एक तरह से ये भी हमारी मेडिकेटेड है, तो क्या बैंडेज भी हमारी इस tdds के अंदर आएगी या नहीं आएगी? अगर नहीं आएगी तो क्यों नहीं आएगी, आएगी तो क्यों आएगी? देखते हैं कितने लोगों को पता है, कमेंट्स में लिख के बताओ फटाफट, ठीक है। बाकी इसके और एडवांटेज देखें तो ये नॉन इन्वेसिव है। इन्वेसिव का मतलब क्या होता है कि कोई चीज़ जो अंदर हमारी जा रही हो, लेकिन यहाँ पर जो हमारी ये डोजेस फॉर्म है हमारी स्किन के ऊपर चिपक गई, हमको बॉडी के अंदर इंजेक्ट करने की या डालने की या खाने पीने की कोई जरूरत नहीं है, ऊपर स्किन पर चिपकाओ ऑटोमेटिक सारा काम हो जाएगा। तो इस वजह से इनकन्वीनियंस हमारे यहाँ पे कम हो जाती है। इजी टू यूज़ है भाई, आसानी से यूज़ करो। सेल्फ मेडिकेटेड है, वही जो ऊपर मैंने डेफिनेशन लिखा, सेल्फ कंटेंट हम खुद ले सकते हैं, सेल्फ मेडिकेटेड है। उसके बाद देखा जाए कि अगर मान लो इन द केस किसी को लग रहा है कि भाई इससे कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको फटाफट इस तरह से हटा सकते हैं। अब एक हाथ है तो ऐसे ही होगा, पर ये हट गई हमारी, रिमूव हो गई, तो अब हमको कोई बाकी दिक्कत नहीं हुई। तो यही है कि हम इसको टर्मिनेट भी बड़े आराम से कर सकते हैं, अगर कोई भी दिक्कत यहाँ पे होती है हमको, तो इन द केस कोई टॉक्सिटी हो या कुछ भी लगता है तो हम इसको आसानी से टर्मिनेट कर सकते हैं। तो ये कुछ इसके एडवांटेज थे। अब अगर हम डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करें तो ये हमारा डर्मेटाइटिस कर सकता है, यानी कि इन्फ्लामेशन कॉज कर सकता है। जिस भी जगह पर हमारे जो साइट ऑफ एक्शन है जहां हमने इसको अप्लाई किया है, तो हो सकता है वहां पे हमें इन्फ्लामेशन वगैरह हो, तो ये सारे काम हो सकते हैं। बाकी ये लॉन्ग टर्म यानी कि जो हमारा ये पैचेस था, कई बार आपने देखा होगा आप मतलब बैंडेज को लगाते हो छुट जाती है, लगाते हो छुट जाती है, तो ऐसे केस हमारे पैचेस के अंदर आ सकते हैं कि वो हमारा लॉन्ग टर्म के लिए अधेर यानी कि चिपका हुआ ना रहे। उसके बाद ये हमारा ओनली पोटेंट ड्रग जो हमारे ज़्यादा मतलब मजबूत हैवी वाले होते हैं, लाइपोफिलिक के होते हैं, उन्हीं के लिए हम इनका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि भाई इन्हें पूरी की पूरी स्किन को क्रॉस करके हमारे अंदर जाना है, तो इसलिए हमें थोड़े से पोटेंट ड्रग यहाँ पे चाहिए होते हैं। कई केस में क्या होता है, आप लोगों ने शायद किसी को देखा होगा कि ईयर के पीछे यानी कि कान के पीछे भी हमारे कुछ पैचेस चिपक जाते हैं। शायद मुझे जब यहाँ पे हमारे गले के पास की थोड़ी बहुत सूज जाती हैं उस टाइम पर हम इनका यूज़ करते हैं, तो ये पैचेस हमारे जो होते हैं वो थोड़े से अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, देखने में भी अजीब लगते हैं, बाकी कान के पीछे थोड़े से इरिटेशन वगैरह भी कॉज करते हैं। तो इस चक्कर में कई कई बार ये हमारे अनकंफर्टेबल हमको फील हो जाते हैं। तो अब अगर हम अपना सेकंड टॉपिक के बारे में बात करें तो वो हमारा रहेगा permeation थ्रू स्किन। तो इसके लिए हमें बेसिकली स्किन के बारे में थोड़ी बात जाननी है, और एक ही टीम में शायद ये पूछा भी था अलग से, तो थोड़ा बहुत आप पहले से भी जानते होंगे। स्किन हमारी बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन पार्ट है जो हमारी पूरी बॉडी को Cover किए हुई है और बहुत ही ज़्यादा मानता है, मतलब आपको इन सब बेसिकली बातें पता हुई है यहाँ पर। बाकी स्किन के अंदर वाटर, प्रोटीन, फैट मिला, ये सारी चीज़ें हमारी अवेलेबल होती हैं, यही सारी की सारी बातें हमारी यहाँ पर हैं। बाकी जो हमारी स्किन है, हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट बात वो ये है कि स्किन हमारी लगभग one third of all blood circulating through the body, यानी कि जो भी हमारी पूरी की पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट होता है उसका लगभग वन थर्ड यानी कि एक तिहाई भाग क्या होती है हमारे स्किन के अंदर अवेलेबल होता है। यानी कि पूरी बॉडी पर हमारी स्किन है और स्किन के अंदर भी हमारी ब्लड वेसल पतली वाली प्रेजेंट होती है, और वो लगभग हमारी पूरा जो टोटल हमारी बॉडी के अंदर सिस्टम है उसका लगभग वन थर्ड पार्ट होता है, यानी कि एक तिहाई होता है। इस चक्कर में हम बोल सकते हैं कि जो हमारा ट्रांसडर्मल वाला सीन है वो हमारा काफ़ी अच्छा सोर्स हो सकता है हमारी बॉडी में ड्रग को डिलीवर करने के लिए। तो अब हमको देखना है स्ट्रक्चर ऑफ स्किन। तो ये तो हमारा बुक वाला, अगर आप चाहो तो सिंपल यानी कि केवल इस वाली लेयर को भी बना सकते हो, इनको आप चाहो तो छोड़ सकते हो। तो ये हमारा सिंपल ये क्या है हमारा स्ट्रक्चर ऑफ स्किन है, ये वाला मेन पार्ट है।
अब जो स्किन है, इसके जो हमारा स्ट्रक्चर है वो तीन पार्ट मतलब मेन तीन चीज़ होती है। सबसे ऊपर वाली हमारी लेयर होती है एपिडर्मिस, फिर हमारी यहाँ पर आती है डर्मिस, और थर्ड हमारी होती है सब क्यूटनेस टिश्यू, या इसको हम जो है हाइपोडर्मिस भी बोलते हैं, जो हमारी इनर वाली लेयर होती है। और जो हाइपोडर्मिस वाली लेयर है वही हमारी क्या करती है, स्किन की जो बाकी की लेयर है उनको हमारे जो बॉडी के ऑर्गन है, मेन जो बॉडी का हमारा पार्ट है, मसल्स है, उनके साथ कनेक्ट करने का काम करती है, जो हमारी थर्ड वाली अंदर की लेयर होती है वो। बाकी सारी बातें जान लो इसमें। ये आपको जो दिख रहा होगा ये पूरा का पूरा ये हमारे क्या है, हेयर शाफ्ट है पूरा, और इसको हम बोलेंगे हेयर फॉलिकल, यानी कि जो हमारे बाल हेयर निकले होते हैं ना, बाल आपको यहाँ दिख रहे होंगे हाथों पे भी, तो ये सब हमारे इसी स्किन से इस तरह से हमारे बाहर निकले होते हैं, और यहाँ पे आपको दिख जाएंगे चार पांच बाल। तो ये हमारा हेयर फॉलिकल हो गया पूरा का पूरा, ये हमारे हेयर्स हो गए, बाल वगैरह हो गए, ये हमारी ऊपर की लेयर एपिडर्मिस हो गई। अब यहाँ पे ये हो गई, ये जो आपको दिख रही है ये वाली, ये हमारी ब्लड वेसल्स एक्चुअल में जो हमारी स्किन के अंदर इस तरह अवेलेबल है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो जो हमारी स्किन के अंदर जो ब्लड वेसल्स है वो हमारी डर्मिस तक है, यानी कि एपिडर्मिस में हमारी ये वाली लेयर प्रेजेंट नहीं होती, ये आप याद रखना। उसके बाद यहाँ पे आपको देख रहे होगी ये हमारे स्वेट ग्लैंड है, यानी कि जिससे हमारा क्या होता है, पसीना हमारा बाहर निकलता है, स्वेटिंग वगैरह होती है, वो इनके जरिए हमारी बॉडी से क्या होता है, बाहर निकलता है, ठीक है। ये सारी बात आप समझ गए। अब यहाँ पर अगर इधर देखोगे आप एपिडर्मिस, तो इसमें हमारी टोटल चार लेयर और है। सबसे ऊपर वाली हमारी होती है स्ट्रेटम कॉर्नियम, और इसको आपको याद रखना है, इसको हम शॉर्ट में जो है एस, अब देख लो राइटिंग लेफ्ट हैंड से, एस सी बोलते हैं। तो इस वर्ड को आपको याद रखना है, ये हमारी सबसे इंपॉर्टेंट एक लेयर होने वाली है। सेकंड हमारी यहाँ पर आ जाएगी स्ट्रेटम ग्रेन्युलोसम, फिर हमारी आ जाएगी स्ट्रेटम स्पाइनोसम, और थर्ड लास्ट हो जाएगी स्ट्रेटम बेसल। तो ये आपको दिख रही होगी। अब इसमें जो सबसे ऊपर की लेयर है इसको हम क्या बोलते हैं, स्ट्रेटम कॉर्नियम, और इसको हम नॉन वाइबल एपिडर्मिस बोलते हैं, यानी कि नॉन नाम है बस इतना समझ लो। अब इसके बाद ये इसलिए होता है क्योंकि ये सबसे आउटर मोस्ट हमारी होती है बाहर की, और ये एक तरह से बैरियर की तरह हमारी काम करती है। अब इसको छोड़ दें अगर तो हमारी जो अंदर वाली ये तीनों लेयर होंगी ये हमारी कहलाती है बाइबल एपिडर्मिस। ये बस कुछ टर्म है जो आप याद रख सकते हो, ठीक है। कहानी मैं आपको आगे बताऊंगा। ये हो गई। अब हम थोड़ी थोड़ी कहानी इसके बारे में जान लेते हैं जो हमारी लेयर्स हैं। तो जो एपिडर्मिस हमारी है ये हमारी स्किन की आउटर मोस्ट लेयर है, और ये लगभग हमारी डेढ़ सौ माइक्रोमीटर थिक होती है, ठीक है, माइक्रोन बोल सकते हो आप, इतनी थिक होती है, ज़्यादा भी मतलब मोटी नहीं होती है। अब इसमें हमारी ये चार पांच लेयर होती है, इसके नाम यहाँ पे मैंने लिख दिए हैं। अब इसमें जो हमारी सबसे ऊपर की होती है एससी लेयर होती है, ये हमारी रेट लिमिटिंग बैरियर होती है। रेट लिमिटिंग की तरह काम क्यों करती है, क्योंकि जो हमारी सबसे आउटर मोस्ट लेयर है, आपको सबसे ऊपर वाली जो लेयर दिख रही होगी वही हमारी एक्चुअल में होती है स्ट्रेटम कॉर्नियम। और अगर कोई भी ड्रग जो हमारा आता है उसको सबसे पहले इसी वाली लेयर को क्या करना है, क्रॉस करना है, क्योंकि अंदर की तो फिर अपने आप डिफ्यूजन चलता रहेगा, लेकिन जो सबसे ऊपर वाली लेयर है इसको क्रॉस करने में जो हमारी ड्रग को प्रॉब्लम होती है, इसीलिए इसको हम रेट लिमिटिंग बैरियर बोलते हैं, यानी कि इसको अगर ये क्रॉस कर जाएगी तो हमारी आराम से सब पार हो जाएगी। अब जो हमारी ये है स्ट्रेटम कॉर्नियम वाली, ये हमारी क्या पंद्रह से बीस लेयर केराटिन फिल्ड कॉर्नियोसाइट से बनी होती है, ठीक है। ये कॉर्नियोसाइट को हमारे जिसके अंदर हमारे केराटिन फिल होते हैं, और ये एक्चुअल में हमारे लाइपोफिलिक मैट्रिक्स की तरह काम करते हैं, लिपिड सॉल्युबल होते हैं। यही रीजन है कि हम बोलते हैं कि अगर हमें स्किन के लिए कोई भी ड्रग चाहिए तो हम अगर वो लाइपोफिलिक नेचर का होगा तो वो आराम से हमारा क्रॉस कर पाएगा। तो ये एपिडर्मिस की इंपॉर्टेंट कहानी आप समझ गए। अब अगर डर्मिस की बात करें तो यही हमारा है कनेक्टिव टिश्यू का पूरा पूरा नेटवर्क होता है, कोलेजन फाइबर वगैरह का सारी बातें। अब इसके अंदर हमारी ब्लड वेसल्स होती है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ समझ गए। Lymphatic nerves, hair follicle, sweat gland, सबके ग्लैंड, ये सारी बातें यहाँ पर स्ट्रक्चर में आपको मैंने यहाँ पे दिखा दी है, ठीक है। चलिए अब हम थर्ड बात करें हाइपोडर्मिस, तो ये हमारे क्या करती है, कनेक्ट करने का काम करती है एक तरह से।
तो अब सारी बात आप स्किन के बारे में समझ गए। अब समझो कि ये पेनिट्रेट कैसे करती है, यानी कि हमारा जो ड्रग है वो एक्चुअल में यहाँ से क्रॉस कैसे करेगा। तो इसके लिए हमारे यहाँ पर दो चीज़ें हो जाती हैं। एक हमारा होता है तरीका ट्रांसफॉलिकुलर रूट, एक हमारा होता है ट्रांस एपिडर्मल रूट। कैसे करता है वो मैं आपको बताऊंगा, अभी मैं सिर्फ आपको रूट बता रहा हूँ कि ड्रग पेनिट्रेट करने के लिए दो रूट होते हैं यहाँ पर। अब सिंपल अगर आप यहाँ पर देखोगे तो एक तो यहाँ पर अगर आप स्किन को भी देखो, लाइव देखो या यहाँ स्ट्रक्चर में देखो, तो जो हमारे हेयर फॉलिकल्स हैं यहाँ पे, कुछ हमारे जो ड्रग्स है वो हेयर फॉलिकल जो हमारे बाल निकले होते हैं यहाँ पर, तो इनके अंदर भी कुछ कुछ हमारे छेद हो जाते हैं, मिनी मिनी से होल हो जाते हैं हल्के से। तो उन्हीं के जरिए क्या होता है कि हमारा जो ड्रग है वो एक्चुअल में क्या कर जाता है, क्रॉस कर जाता है हमारा। यानी कि यहाँ पर आप अगर इस स्ट्रक्चर को दोबारा देखो तो जो हमारी ये हेयर फॉलिकल है ये, और जो हमारी ये स्वेट ग्लैंड है, स्वेट वाली हमारी डक्ट है ये, इन दोनों के जरिए भी हमारा जो ड्रग है वो कुछ मात्रा में, यानी कि मोस्टली नहीं, कुछ मात्रा में हमारा क्या करता है, इससे अंदर आ आके आ आके यहाँ पहुंच जाता है डर्मिस में और इधर पहुंच जाता है, और इसके बाद वो हमारा जो ब्लड वेसल है उसमें एब्जॉर्ब हो जाता है। यही हमारा होता है स्वेटिंग के दौरान कि स्वेट ग्लैंड जो हमारे स्वेट डक्ट है यहाँ से भी हमारा ड्रग हल्का हल्का इधर आएगा, आगे हमारे ब्लड वेसल्स में चला जाता है और हमारी बॉडी में क्या हो जाता है, सिस्टमेटिक सर्कुलेशन पहुंच के अपना इफेक्ट शो करता है। तो ये फॉलिकुलर वाला आप रूट समझ गए। सेकंड हमारे इसमें आता है ट्रांस एपिडर्मल रूट। अब यही हमारा मोस्टली रूट है जिससे लगभग 95% से भी ऊपर ड्रग, मोस्टली ड्रग हमारा इसी वाले रूट से हमारे यहाँ पे स्किन के थ्रू एब्जॉर्ब होता है। अब ये कैसे करता है, तो इसमें बाकी जो भी हमारा पार्ट है, अब अगर यहाँ पे आप देखोगे तो हमारे पूरी स्किन में ये बाल हमारा एरिया हो गया, ये हो गया, अगर हम इस पूरे को हटा दें तो भी हमारा बहुत लार्ज एरिया हमारा पूरा का पूरा बच जाता है। तो जो भी हमारा बाकी का एरिया है, इस पूरे एरिया से जब भी हमारे ड्रग क्या होगा क्रॉस करके हमारे यहाँ ब्लड वेसल पहुंचेगा तो वो हमारा ट्रांस एपिडर्मल रूट कहलाएगा। अब एपिडर्मल क्या बोल रहे हैं, क्योंकि सबसे ऊपर की हमारी लेयर क्या है, एपिडर्मिस है, तो इसको क्रॉस करके आ रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांस एपिडर्मल रूट बोलते हैं, यानी कि हमारा एपिडर्मल रूट के थ्रू ही क्या हो रहा है, अंदर आ रहा है। अब इन दोनों को समझने के लिए यहाँ पर आपको एग्जाम ये डायग्राम दिया हुआ है, तो ये इस तरह के हमारे जो स्किन को थोड़ा सा जूम कर दिया हमने, तो इस तरह के सेल्स हमको यहाँ पे दिख जाएंगे स्किन के अंदर। अब यहाँ पर आप इसको समझ सकते हो, ये हेयर फॉलिकल यानी कि जो हमारे बाल वगैरह हो या स्वेट ग्लैंड हो, उनके थ्रू हमारे कुछ ड्रग डायरेक्टली आ जाता है, इसको हमने फॉलिकुलर रूट बोल दिया, ट्रांसफॉलिकुलर वाला, यानी कि हमारे हेयर फॉलिकल्स के थ्रू और जो स्वेट ग्लैंड है उनके थ्रू, स्वेट डक्ट है उनके थ्रू हमारे ड्रग जो अंदर आ जाता है। अब हमारा बचा ट्रांस एपिडर्मल, तो ये बाकी के हमारे एरिया से अंदर आता है। तो इसमें हमारे दो मेथड होते हैं, एक हमारा होता है इंट्रासेल्यूलर रूट, एक हमारा होता है इंटरसेल्यूलर रूट। ये दोनों यहाँ छोटी सी कहानी आप यहाँ समझ लो। इंट्रासेल्यूलर में यहाँ पे क्या होगा कि जो हमारे कॉर्नियोसाइट थे वो एक्चुअल में हमारे हाइड्रोफिलिक और पोलर सॉल्यूट, यानी कि दो तरह के हमारे ड्रग होंगे जो हमारे हाइड्रोफिलिक नेचर के, यानी कि पानी के नेचर के पोलर सॉल्यूट्स हैं, वो हमारे एक्चुअल में क्या होता है कि वो यहाँ पे आएंगे और जो हमारे ये जैसे ड्रग, ये जो हमारे सेल है, तो इस सेल को अगर हम थोड़ा सा जूम करें, इसको हॉर्नी सेल हम बोलते हैं, गलत मत समझना। तो अब अगर इसको आप थोड़ा सा जूम करोगे तो यहाँ पे आपको दिखेंगे ये हमारे कॉर्नियोसाइट्स हैं, और इन कॉर्नियोसाइट्स के अंदर हमारे ये केराटिन फिल हैं जो ये है। तो यही मैंने आपको सबसे बताया कि ऐसी जो हमारी सेल है उसमें केराटिन फिल कॉर्नियोसाइट्स होते हैं, वो आपको यहाँ दिख जाएंगे हॉर्नी सेल के अंदर। तो हमारे जो ड्रग होगा वो क्या होगा, इनके थ्रू, यानी कि इसके थ्रू इस पूरे को क्रॉस करते करते हमारा डायरेक्टली हमारा यहाँ आ जाता है डर्मिस वाली लेयर में, और डर्मिस में आके वो हमारा ब्लड वेसल में एब्जॉर्ब हो जाता है। तो ये आप समझे कि इसमें दो थे, एक इंट्रासेलुलर में क्या हो रहा था कि हमारे ड्रग जो हमारे सेल्स थे उनको ये क्रॉस कर रहे थे कॉर्नियोसाइट्स के थ्रू, जो हमारे ये कॉर्नियोसाइट्स हैं इनके थ्रू, और इसमें मोस्टली हमारे जो हाइड्रोफिलिक और जो पोलर सॉल्यूट्स थे वही हमारे ड्रग यहाँ पर क्रॉस कर रहे थे। अब सेकंड हमारा इंटरसेल्यूलर वाला होगा, तो इंटरसेल्यूलर के लिए क्या होता है कि जो हमारी ये सेल्स है इनके बीच में हमारा कुछ गैप है, कुछ स्पेस प्रेजेंट है, तो यही स्पेस जो हमारा प्रेजेंट है ना, इनके थ्रू जब हमारा ड्रग क्या होगा, यहाँ पे पूरा का पूरा अंदर आता है, उसको हम यहाँ पर इंटरसेलुलर रूट बोलते हैं। और मोस्टली हमारे यहीं से जो भी लाइपोफिलिक या जैसे नॉन पोलर सॉलिड वाले ड्रग है वो हमारे इसी के थ्रू हमारी यहाँ पे डर्मिस की लेयर तक आते हैं। तो आप यहाँ पर क्या समझ गए, आपने पूरे दोनों रूट समझ लिए, एक हमारा ये हॉलीफॉलिकल स्वेट वाला था, एक हमारा पूरा इस एपिडर्मिस के थ्रू था। रूट आप समझ गए। अब समझो कि ये सारी कहानी हमारी चलती कैसे है। तो सबसे पहले क्या होगा, जो भी हमारा पैच होगा वो हमारे स्किन के ऊपर चिपका दिया जाएगा। मेन हमारा जो permeation थ्रू स्किन है वो हमारा यही वाला पार्ट है, लेकिन आप इसमें स्किन वाला भी इन्वॉल्व करोगे नंबर के अकॉर्डिंग। अगर पाँच में आता है तब तो आप इसको भी दो पेज हैं, इसको भी कहानी लिख के आ सकते हो, और अगर लॉन्ग में आता है तो आपको वो स्किन वाला भी पार्ट डायग्राम और जो हमारी स्ट्रेटम कॉर्नियम वाली जो वो है एस सी वाली जो लेयर है उसके बारे में सब आपको लिखना पड़ेगा। तो अगर हम permeation थ्रू स्किन के बारे में बात करें तो सबसे पहले जो हमारा पैच होता है, पैच इसको हम चिपकाएंगे स्किन के ऊपर, फिर उसके बाद जो हमारा पैच है उसके अंदर से हमारा ड्रग क्या होगा, रिलीज करेगा, और रिलीज करके हमारी जो स्ट्रेटम कॉर्नियम है वहां पे आके लगेगा। एक और बात बता दूं, जो हमारे यहाँ पे पूरा फंडा चला वो हमारा डिफ्यूजन पे चल रहा है। डिफ्यूजन क्या है वो मैं आपको आगे बता दूंगा। बट यहाँ पे क्या होगा कि पैचेस के थ्रू हमारा जो ड्रग है वो हमारा क्या होगा, स्ट्रेटम कॉर्नियम जो हमारी सबसे ऊपर की लेयर है आउटर मोस्ट, उसको डिफ्यूज करके हमारी बॉडी के अंदर जाएगा। अंदर जाने के बाद वो हमारी जो एपिडर्मिस की बाकी लेयर है उनको आराम से क्रॉस कर जाएगा डिफ्यूजन के थ्रू। उसके बाद जो हमारी डर्मिस है वहाँ पे जाके वो पहुंच जाएगा। डर्मिस पे पहुंच गया, उसके बाद जो हमारी इसके अंदर कैपिलरी वेसल्स हैं वहां पर वो हमारा ड्रग क्या होगा, माइग्रेट करके कैपिलरी वेसल के अंदर पहुंच जाएगा। और जैसे ही वो एक बार सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में पहुंच गया, वो हमारा जो भी अफेक्टेड एरिया वहां पर जाके अपना एक्शन शो करेगा। इसको थोड़ा सा अगर हम स्टेप बाय लिखें तो पहले हमारी होगी पेनिट्रेशन, जिसमें हमारा ये पैचेस जाके हमारा रिलीज होके स्ट्रेटम कॉर्नियम को क्रॉस करके हमारी एपिडर्मिस में पहुंच जाएगा। फिर यहाँ पे होगा permeation थ्रू स्किन डिफ्यूजन की, यहाँ हमारी डिफ्यूजन होती जाएगी, पूरा डर्मिस तक पहुंच जाएगा। उसके बाद हमारी होगी एब्जॉर्प्शन की, डर्मिस से अब हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं वहाँ पे हमारा ड्रग अंदर चला जाएगा। तो अब मैं इसको अगर आपको डायग्राम से समझाऊँ तो सबसे पहले हमारा ऊपर जो ड्रग आया यहाँ पे चिपका स्किन के ऊपर आउटर मोस्ट, फिर यहाँ पर जो हमारी स्ट्रेटम कॉर्नियम है इसके थ्रू वो हमारी बाकी के तीनों लेयर के पास पहुंच गया। इसको क्रॉस करके क्या होगा, वो हमारा यहाँ पर आ जाएगा डर्मिस वाली लेयर में। अब डर्मिस में आ गया, डिफ्यूजन के थ्रू आ रहा है। डर्मिस में आने के बाद वो हमारी जो ब्लड वेसल्स है यहाँ पे जाके हमारा ड्रग क्या होगा, एब्जॉर्ब होने लगेगा और हमको जो भी एक्शन है वो हमको धीरे धीरे ब्लड वेसल में एक बार पहुंच जाए, फिर जो भी अफेक्टेड एरिया साइट है वहां पे जाके हमको वो एक्शन देखने को मिल जाता है। तो ये था हमारा एक्चुअल में पूरा का पूरा permeation थ्रू स्किन की कैसे ये हमारा काम करता है। अब ये बेस किस पर है, यानी कि प्रिंसिपल एक तरह से बोलें तो हमारा ये डिफ्यूजन पे बेस है, और डिफ्यूजन का हमारा होता है फिक्स लॉ। तो फिक्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन पे ये चीज़ हमारी बेस है। अब डिफ्यूजन का मतलब सिंपल आप जानते हो कि हाई कंसंट्रेशन से लो की तरफ, यानी कि मान लो इधर हमारी हाई कंसंट्रेशन है तो हाई से हमारा लो की तरफ जो भी हमारा मतलब सॉल्यूट ड्रग है वो हमारे मूव करते हैं। अब अगर मैं आपको सिंपल बताऊं, मान लो मैंने यहाँ पर ड्रग लगाया, कोई भी पैच लगाया, तो अब जो ड्रग है वो क्या मेरी बॉडी के अंदर पहले से प्रेजेंट है, नहीं प्रेजेंट है, तो वो ड्रग हमारा क्या है वो उस पैच के अंदर है। तो पैच जब मैं लगाऊंगा तो उस पैच में से थोड़ा थोड़ा ड्रग हमारे बॉडी के अंदर ऑटोमेटिक अंदर जाएगा। रीजन क्या है कि ऊपर पैच में ड्रग ज़्यादा है, बॉडी में बिल्कुल नहीं है। धीरे धीरे जाएगा जब तक इक्विलिब्रियम हमारा सेट नहीं हो जाएगा, दोनों तरफ बराबर ना हो जाए। फिर बराबर होगा क्यों, क्योंकि जो बॉडी के अंदर गया वो हमारा कहाँ पहुंच जाएगा, ब्लड में पहुंच जाएगा, तो वो आगे हमारा बढ़ जाएगा। तो ऊपर से इस तरह करते करते हमारा सारा ड्रग है वो यहाँ पर हमारा क्या हो जाता है, यूज हो जाता है। तो यही एक्चुअल में हमारा डिफ्यूजन था, जिसके बारे में आप पहले भी बहुत बार पढ़ चुके हो। तो ये हमारे डिफ्यूजन की इक्वेशन है, D M upon D T equal to D की है C one minus C H है। तो इसमें अगर ये ऊपर वाले देखें तो ये रेट ऑफ डिफ्यूजन है कि डिफ्यूजन किस रेट से हो रहा है हमारा। फिर यहाँ पर देखें तो ये हमारा डिफ्यूजन कॉफिशियंट है, फिर ये हमारा पार्टीशन कॉफिशियंट है, फिर हमारी ये सरफेस एरिया है, ये थिकनेस है। अब देखो सिंपल मैं आपको बता दूँ कि जो जो हमारे ऊपर है यानी कि वो हमारे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, तो रेट ऑफ डिफ्यूजन हमारे जितना ज़्यादा होगा हमारी जो वो है permeation रेट है वो उतना ही ज़्यादा होगा, क्योंकि डिफ्यूजन के थ्रू ही हमारा ड्रग अंदर जा रहा है। तो ये हमारा एक तरह से क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो एच जो हमारी है वो हमारी होती है मेम्ब्रेन की थिकनेस, यानी कि जो हमारी स्किन है उसकी थिकनेस होती है। तो ये हमारी क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो सिंपल सा फंडा है कि हमारी जो स्किन है उसकी थिकनेस जितनी ज़्यादा होगी हमारे जो ड्रग का permeation है वो उतना ही कम होगा। भाई लॉजिकल पॉइंट है कि भाई जितनी मोटी दीवार, मान लो ये दो पेज है, मैं इसमें पेन डालूँ एक पे आराम से हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब मैं अगर ये पूरी नोटबुक इतनी पकड़ लूँ तो क्या पेन इसको क्रॉस करेगी, नहीं कर पाएगी। तो सिंपल सी बात है यहाँ पर कि जितनी हमारी मोटी दीवार होगी या रेट ऑफ मेम्ब्रेन, जितनी ज़्यादा हमारे मेम्ब्रेन की मतलब बेस होगा उतना ही हमको स्लो होगा ये रेट ऑफ permeation, इसलिए इसको इन्वर्सली डाला है। बाकी ये डिफ्यूजन कॉफिशिएंट है, जितना ज़्यादा होगा हमारी रेट ऑफ permeation उतनी ज़्यादा होगी। ये के हमारा पार्टीशन कॉफिशिएंट है। अब इसमें क्या होता है, डिफरेंस बिटवीन क्या होता है, लाइपोफिलिक, एक तो होता है लाइपोफिलिक और हाइड्रोफिलिक वाला सीन। तो लाइपोफिलिक कोई चीज़ हमारी जितनी ज़्यादा होगी हमारी जो permeation रेट है वो उतनी ज़्यादा होगी। दूसरा जो कंसंट्रेशन हमारा ये डिफरेंस है हाई से लो की तरफ, ये हमारा जितना ज़्यादा होगा, क्योंकि कंसंट्रेशन अगर ज़्यादा है हमारा इधर और इधर कम है तो ऑटोमेटिक हमारा जो डिफ्यूजन है वो बहुत अच्छे से काम करेगा। डिफ्यूजन का फंडा यही है कि हमारा जो ड्रग है वो हाई कंसंट्रेशन से लो की तरफ मूव करता है। तो ये जितना ज़्यादा हमारा डिफरेंस होगा उतनी जल्दी हमारा क्या होगा, ड्रग हमारा मूवमेंट करेगा और हमारे स्किन के अंदर पेनिट्रेट करेगा, अंदर आएगा। तो वही है ये, इसलिए ये हमारे क्या है सारे के सारे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ए हमारा सरफेस एरिया है। अब भाई जितनी ज़्यादा स्किन के एरिया पे आप अप्लाई करोगे उतना ही ज़्यादा ड्रग हमारे स्किन के अंदर एब्जॉर्ब होगा, तो ये हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसीलिए इसके बारे में थोड़ी सी कहानी आप यहाँ लिख सकते हो अगर आपको लिखनी हो, मैंने शॉर्ट में बता दिया, यही सारी चीज़ें थी। अब हमारे इसमें लास्ट टॉपिक आता है फैक्टर अफेक्टिंग permeation, बाकी के टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो एक हमारा आता है फिजिको केमिकल फैक्टर्स और एक हमारे आते हैं बायोलॉजिकल फैक्टर। इनके बारे में डिटेल्स आप बना के लिख सकते हो, मैं बस आपको अभी समझा देता हूँ। तो फिजियोलॉजिकल फैक्टर में जो मैंने आपको वैसे पहले बात बताई वही सारी आएंगी। डिफ्यूजन कॉफिशिएंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, तो ये हमारा डिफ्यूजन कॉफिशिएंट जितना ज़्यादा होगा हमारा रेट ऑफ permeation उतना ही ज़्यादा होगा। पार्टीशन कॉफिशिएंट में भाई लाइपोफिलिक अगर हमारे नेचर का कोई ड्रग ज़्यादा होगा तो हमारी permeation ज़्यादा होगी, क्योंकि स्किन हमारी क्या होती है, लाइपोफिलिक नेचर की होती है। अब अगर बात करें हम स्किन हाइड्रेशन की, तो स्किन हाइड्रेशन का मतलब है कि स्किन अगर जितनी ज़्यादा हमारी ड्राई होगी हमें पेनिट्रेशन उतनी कम देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर स्किन हाइड्रेशन अगर हम थोड़ा पानी वगैरह मिला के थोड़ा सा वो कर देते हैं कोई ड्रग में, कोई हमारा सॉल्वेंट ऐड होगा तो हमें रेट ऑफ permeation हमारा इंक्रीज हो जाएगा। यहाँ पे टेम्परेचर पीएच की बात करें तो ये जितना हमारा अनचेंज फॉर्म में होगा उतनी अच्छी हमको क्या होती है, पेनिट्रेशन देखने को मिलती है। बार बार अगर पीएच वेरी करेगी इधर उधर तो भाई दिक्कत होती है हमको। ड्रग कंसंट्रेशन की बात करें तो वो मैंने आपको पहले बता दिया कि हाई से लो की तरफ जाएगा तो जितना हमारा ड्रग कंसंट्रेशन में डिफरेंस होगा हमारी जो पेनिट्रेशन है वो उतनी अच्छी होगी और हमारी जो permeation है वो हमारी उतनी अच्छी हमको देखने को मिलेगी।
मॉलिक्यूलर साइज अगर 100 से 500 डाल्टन के बीच है तो हमको ये काफ़ी अच्छी पेनिट्रेशन देखने को मिलती है। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो आपको बताया कोई चीज़ ज़्यादा सॉल्युबल है तो अच्छी हमारी जाती है, सिंपल सी कोई दिक्कत नहीं है। आयोनाइजेशन के बारे में बात करें तो हमारा जो ड्रग है, आपको पता है आयोनाइजेशन में एक हमारी होती है आयोनाइज, एक हमारी होती है अनआयोनाइज। तो अनआयोनाइज वाला फॉर्म का जो हमारा ड्रग होता है वो हमारा लाइपोफिलिक नेचर का होता है। तो अगर हमारा ड्रग अनआयोनाइज फॉर्म में है तो उसकी पेनिट्रेशन अच्छी होगी और वो हमारी जो permeation है वो हमारी काफ़ी अच्छी होगी, और अगर वो आयोनाइज फॉर्म है तो उसकी permeation हमारी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये हमारे कुछ फैक्टर हैं, डिटेल्स आप लिख लेना। और यहाँ आठ है, जरूरी नहीं है आप आठ लिखो, थोड़े बहुत कम भी आप लिख सकते हो। तो मैंने आपको शॉर्ट शॉर्ट में बता दिए, coefficient, partition coefficient, skin hydration, pH बता दिया, ड्रग कंसंट्रेशन बता दिया, मॉलिक्यूलर साइज, सॉल्युबिलिटी और आयोनाइजेशन, ये चीज़ें आप यहाँ देख सकते हो। अब अगर हम बायोलॉजिकल फैक्टर के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो स्किन कंडीशन है वो अगर मान लो लेट करो यहाँ पे मेरे इस वो डिसीज वगैरह हो रखी है, कुछ मेरी इंजरी हो रखी है, तो अगर मैं यहाँ ड्रग लगाता हूँ तो भाई ऊपर की जो सब क्यूटनेस हमारी लेयर है वो तो पहले से डैमेज है, तो जो हमारा ड्रग है वो डायरेक्टली अंदर पहुंच जाएगा। तो इससे हमारी क्या होगी, अफेक्ट हो रही है। लेकिन कई केस में ये हमारी अच्छी भी है कि हमें क्या हो रही है, जल्दी ड्रग एब्जॉर्ब हो जाएगा। स्किन एज की बात करें तो यहाँ पर जो हमारे फीटल या छोटे बच्चों की आप देखोगे कि उनकी स्किन में जल्दी एब्जॉर्बेंस हो जाती है, बल्कि जो हमारे बड़े होते हैं या मैच्योर होते हैं या ज़्यादा बूढ़े लोग हैं उनमें ये permeation हमें कम देखने को मिलती है। ब्लड फ्लो की बात करें तो भाई ऑब्वियसली बात है, ब्लड फ्लो जितना ज़्यादा होगा हमारी जो permeation है वो हमारी उतनी ही ज़्यादा क्या होगी, अच्छी होगी। क्यों होगी? क्योंकि ब्लड फ्लो जो होता रहेगा हमारे ड्रग इधर आता रहेगा और हमारे जो हाई से लो वाला जो कंसनट्रेशन ग्रेडियंट हमारा है वो हमारा बना रहेगा, डिफ्यूजन हमारी चलती रहेगी। स्किन टेम्परेचर की बात करें तो अगर स्किन का टेम्परेचर हमारा हाई है, फीवर ज़्यादा मान लो कुछ है, तो हमारी जो स्किन permeation है वो हमारी इंक्रीज हो जाएगी और ड्रग हमारा जल्दी जल्दी बॉडी में इंजेक्ट करेगा। स्पीसीज डिफरेंस का मतलब सिंपल ये फंडा है कि अलग अलग जो जानवर हैं या अलग अलग लोग हैं सबकी स्किन में अलग अलग चीज़ें होती हैं, अलग अलग मतलब चीज़ें यही है लेकिन अलग अलग फैक्टर वेरी करते हैं। तो भाई मैमेलियंस हो गए या अदर लोग हो गए, तो ये मतलब सबके लिए अलग अलग है, हम फिक्स नहीं कर सकते। तो ये स्पीसीज डिफरेंस में आप ये चार से बातें बना के लिख के आ सकते हो। तो इनको जब आप डिटेल्स में लिखोगे, एग्जाम्पल में डालोगे तो आप अच्छे से कर सकते हो। बाकी शॉर्ट में मैंने आपको समझा दिया है। तो अब वीडियो आपको कैसी लगी बता सकते हो कि ये ठीक है या मैं आपको जो है मतलब स्लाइड्स वगैरह बना के समझाऊँ, क्योंकि हाथ तो ऐसा टूटा हुआ है तो आप समझ सकते हो, वीडियोस तो बनानी है, कैसे भी काम तो करना ही है अपन लोगों को। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। जो भी बात है आप कमेंट करके बता सकते हो। बाकी जो स्टार्टिंग मैंने क्वेश्चन पूछा बैंडेज आपको लगता है इसके अंदर आती है या नहीं आती, वो आप कमेंट करके बता सकते हो। बाकी मिलते हैं हम आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना अपनी मेहनत का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।